साल भर में सबसे प्यारा होता है एक दिन।
ओके दोस्तों, क्या आप भी कुछ इस तरह का हैप्पी बर्थडे वाला WhatsApp Status Video बनाना चाहते हो खुद से? तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा इस तरह का Birthday Status Video आपको कैसे क्रिएट करना है। इस तरह का Birthday Status क्रिएट करने के लिए दोस्तों आपको सिर्फ काइनमास्टर ऐप का जरूरत पड़ेगा। और दोस्तों काइनमास्टर ऐप का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। सिंपली से आपको क्रिएट में क्लिक करना है और आपको वन इस टू वन इसको सेलेक्ट करके नीचे फिल स्क्रीन करना है, photo display mode four second रख के आपको नेक्स्ट करना है। मीडिया ऑप्शन में जाके आपको दस से बारह फोटो ऐड करना है। फोटो ऐड करने के बाद आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में और प्लस वाला आइकन में क्लिक करके आपको दोस्तों यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा प्रेजेंटेशन। इसमें क्लिक करके आपको वेब ट्रांजैक्शन इफेक्ट में आना है और थ्री लाइन में क्लिक करके दोस्तों यहाँ पर आपको पहले आपको डाउन वाला सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको फिर से प्रेजेंटेशन में जाना है। जाने के बाद दोस्तों वेब ऑप्शन में जाके इस बार दोस्तों आपको अप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट प्लस वाला आइकन में क्लिक करके प्रेजेंटेशन में जाना है। वेब ऑप्शन में जाने के बाद आपको लेफ्ट वाला रहने देना है। उसके बाद दोस्तों आपको प्रेजेंटेशन में जाके आपको दोस्तों राइट वाला सिलेक्ट करना है। इसी तरह दोस्तों आपको क्या करना है, एक एक करके सभी फोटो में आपको ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको ऐड करते जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं फटाफट से सभी फोटो में ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं आप सभी को दिखाता हूँ। दोस्तों ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको ऐड करने के बाद आपको क्या करना है, वीडियो को आपको इस ऑप्शन में जाके पहले इसको सेव कर लेना है। दोस्तों वीडियो को सेव कर लेने के बाद आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में और बैक कर लेना है। करने के बाद आपको फिर से क्रिएट में क्लिक करके इस बार सिक्सटीन टू नाइन इसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है और मीडिया ऑप्शन में जाकर दोस्तों आपको वही बारह फोटो आपको ऐड करना है। फोटो ऐड करने के बाद दोस्तों इस बार आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में, फोटो में क्लिक करके और दोस्तों फोटो का एक विग्नेट मिलेगा। दोस्तों आपको एक एक करके सभी फोटो का विग्नेट ऑन कर लेना है। दोस्तों सभी फोटो में विग्नेट ऑन करने के बाद आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में, प्लस वाला आइकन में क्लिक करके आपको दोस्तों फ्रंट ट्रांजैक्शन में आना है और दोस्तों जो थर्ड नंबर ट्रांजैक्शन इफेक्ट दोस्तों आपको सभी फोटो में एक एक करके आपको ऐड करते जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं फटाफट सेट कर लेता हूँ। सभी फोटो में ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट दोस्तों आपको अप्लाई कर लेने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो स्टार्टिंग पोजीशन का फोटो है इसका लेंथ आपको थोड़ा कमा लेना है। कुछ इतना दूर कमा लेने के बाद दोस्तों आपको स्टार्टिंग पोजीशन का जो फोटो है दोस्तों आपको थर्टी सेकंड रख के आपको दोस्तों राइट साइड ट्रिम कर लेना है कुछ इस तरह से। और वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आके लेयर ऑप्शन में जाना है, इफेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके ब्लर वाला इफेक्ट ले लेना है और इसका लेंथ आपको थ्री रख के आपको वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में से आपको एंड पोजीशन तक आपको आ जाना है। उसके बाद आपको स्टार्टिंग पोजीशन में आके लेयर ऑप्शन में जाकर मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके आपको टेम्पलेट ऐड करना है। दोस्तों टेम्पलेट वीडियो ऐड करने के बाद पहले इसका म्यूजिक म्यूट करना है। करने के बाद इसको फिल स्क्रीन करना है, नीचे मिलेगा ब्लेंडिंग ऑप्शन और स्क्रीन करके ओके कर लेना है।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो फ्रेम दिख रहा है, फ्रेम के अंदर आपको दोस्तों सेव किया हुआ वीडियो आपको ऐड करना है मीडिया ऑप्शन में जाके। दोस्तों ये वाला वीडियो आपको ऐड करने के बाद इसका साइज़ थोड़ा छोटा करके आपको दोस्तों इस फ्रेम के मुताबिक दोस्तों आपको साइज़ रोटेट करना है। रोटेट करने के बाद दोस्तों आपको इसको फ्रेम के अंदर बहुत ही अच्छे से आपको ऐड करना है। तो दोस्तों यहाँ पर ऐड करने के बाद आपको सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फ्रेम फ्रेम के अंदर बहुत ही अच्छे से एडजस्टमेंट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको चार फोटो ऐड करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको लेयर ऑप्शन में जाकर मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है और फोटो ऐड करना है। दोस्तों फोटो लेने के बाद आपको क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके मार्क्स ऑन करना है। शेप्स में जाके आपको ये वाला शेप्स ले लेना है और शेप्स को कुछ इस तरह से आपको एडिटिंग करना है और आप चाहो तो दोस्तों कुछ इस तरह से जूम कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसका साइज़ थोड़ा छोटा करके आपको दोस्तों यहाँ पर इसके फ्रेम के साइज़ मुताबिक आपको दोस्तों एडजस्टमेंट करके आपको यहाँ पर बैठना है। और दोस्तों उसी तरह दोस्तों आपको इसको भी सेंड टू बैकवर्ड आपको कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सेंड टू बैकवर्ड करके इसका भी लेंथ में वीडियो का एंड पोजीशन तक आपको ले चले जाता हूँ। इसी तरह दोस्तों आपको सभी फोटो में ऐड कर लेना है यहाँ पर फोटो को। तो दोस्तों यहाँ पर देख रहे हो मैं सभी फोटो को ऐड कर लिया हूँ। ऐड करने के बाद आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में। और दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके और दोस्तों यहाँ पर आपको एक केक वाला आपको पीएनजी दोस्तों यहाँ से आपको ऐड कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो थोड़ा रुक गया था। तो दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना है, और लेयर ऑप्शन में जाके टेक्स्ट ऑप्शन में आना है और दोस्तों यहाँ पर आपको एक नाम लिख लेना है। तो नाम लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पर डबल ए में जाके कोई भी एक फ्रंट सेलेक्ट करके आपको दोस्तों इसको आपको जूम करके और दोस्तों आपको करीब इस पोजीशन में आपको बैठा लेना है साइज के मुताबिक। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, इसका साइज इस पोजीशन तक आ जाने के बाद दोस्तों आपको इसका लेंथ ले चल जाना वीडियो के एंड तक। और इसके बाद दोस्तों आपको ऑडियो ऑप्शन में जाके आपको कोई भी एक बर्थडे वाला ऑडियो दोस्तों आपको ऐड करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ऑडियो ऐड कर लिया हूँ और आपको एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ।
साल भर में सबसे प्यारा होता है एक दिन।
तो दोस्तों देख रहे हो मेरा वीडियो बहुत ही अच्छा ओपी तरह से जो एडिटिंग हो गया है। दोस्तों अगर आपको इस टाइप के वीडियो एडिटिंग करने में कोई भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। अगर दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो दोस्तों मिलते हैं एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था।